डियर स्टूडेंट, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Yare Chemistry Classes में। और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं unit 12 organic chemistry class 11। Okay, पढ़ेंगे हम लोग Alkane के बारे में। इससे पहले भी एक वीडियो Alkane पर दिया है मैंने, जिसमें मैंने नॉमेनक्लेचर ऑफ Alkane बताया था सी हंड्रेड तक। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, ज़रूर से ज़रूर देख लें उसे जाके, आपके लिए बहुत यूजफुल होगा। और आज हम लोग पढ़ेंगे Alkane का types. ओके, तो ध्यान से पढ़िएगा, बहुत आसान है, बहुत इजी है, लेकिन जानना ज़रूरी है, ठीक है। तो देखिए, Alkane जनरली हम लोग बोलते हैं normal alkane, iso alkane, neo alkane, ठीक है। तो ये क्या होता है, normal Alkane क्या है, Iso Alkane क्या है, Neo Alkane क्या है, वो मैं आज आपको बताऊंगी। ओके, तो देखिए Alkane के बारे में ये पता है आपको कि general formula, general formula C N H two N plus two होता है, ठीक है, ये बताया गया है आपको। अब देखिए normal Alkane क्या है, it, it stands for unbranched alkane. अगर कोई Alkane लिखा गया है उसमें कोई भी ब्रांचिंग नहीं है, अनब्रांच्ड है, तो वो normal Alkane है। ओके, कोई ब्रांचिंग नहीं है, ठीक है, तो normal Alkane है। और ये स्टार्ट कहाँ से होता है, फ्रॉम ब्यूटेन, क्योंकि देखिए मेथेन, एथेन, प्रोपेन में कोई ब्रांचिंग पॉसिबल ही नहीं है, इसलिए क्या है, यहाँ तक कोई बात नहीं होती है, normal ही होता है ये लोग। normal मेथेन आपने कहीं पढ़ा है लिखा हुआ? नहीं ना। normal एथेन कभी पढ़ा है? जब भी पढ़ा होगा normal ब्यूटेन से पढ़ा होगा। तो इसलिए क्योंकि normal ब्यूटेन, इसलिए क्योंकि उसके यहाँ से स्टार्ट हो जाता है ब्रांचिंग होना, पॉसिबिलिटी है कि ब्रांचिंग हो सकता है। तो अब देखिए जब ब्यूटेन से स्टार्ट हो गया तो यहाँ पे ब्यूटेन मैंने लिखा है। अगर इस तरीके से आप पेंटेन भी लिखेंगे, अगर कोई ब्रांचिंग के बिना आप लिखते हैं पेंटेन, ब्रांचिंग के बिना लिखते हैं तो उसे बोलेंगे normal पेंटेन। normal word ये बताता है कि आपके बी-, आ, Alkane में ब्रांच प्रेजेंट नहीं है। क्लियर। अब चलिए आगे बढ़ते हैं Iso Alkane पे। तो ये देखिए Iso Alkane के लिए क्या होगा, व्हेन वन मिथाइल ग्रुप यानी सी एच थ्री ग्रुप को मिथाइल ग्रुप कहते हैं, present at second first carbon atom in an unbranched. Markable ये है कि अनब्रांच्ड Alkane होना चाहिए, यानी कि इसके अलावा कोई और ब्रांचिंग नहीं होनी चाहिए उसमें। बात आ रही समझ में आपके? सिर्फ सी एच थ्री ग्रुप ही रहेगा second first, second first carbon atom के ऊपर, बाकी अनब्रांच्ड रहेगा तो कहलाएगा Iso Alkane. क्लियर, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जैसे मैंने ब्यूटेन लिखा था अभी, normal ब्यूटेन ऊपर में आपने देखा था, normal ब्यूटेन डायरेक्ट लिखा हुआ था। अब देखिए उसी ब्यूटेन को आप ऐड ऑन करके देखेंगे तो कार्बन हाइड्रोजन सब इक्वल होगा, कहीं कुछ ज़्यादा नहीं होगा। देखिए यहाँ तीन तीन छः तीन नौ एक दस और चार कार्बन हो गया ब्यूटेन सी फोर एच टेन। अब देखिए यहाँ सेकंड फर्स्ट कार्बन पे मिथाइल ग्रुप प्रेजेंट है, तो इसमें लिखेंगे कैसे, आइसो, और कितने कार्बन पर कितना कार्बन है, चार कार्बन, तो आइसो ब्यूटेन। बात आ रही समझ में आपके, आइसो ब्यूटेन। उसी तरीके से देखें यहाँ पे, तो सेकंड सेकंड फर्स्ट पे आ, क्या है आपका कि मिथाइल ग्रुप है और टोटल नंबर ऑफ कार्बन कितना है, one two three four five, तो हो गया नॉर्मल पेंटेन। उसी तरह से नॉर्मल, सॉरी नॉर्मल नहीं, आइसो पेंटेन, आइसो पेंटेन। इसी तरह से आइसो हेक्सेन, आइसो हेप्टेन होगा। तो यहाँ पे आपको मैं बता दूँ, ये जो ग्रुप होता है, ये जो ग्रुप है C H three C H C H three, इस ग्रुप को ही बोलते हैं आइसो ग्रुप, ठीक है, आइसो ग्रुप। बात आई समझ में? ये C H C H C H three C H C H three जो होता है इसको आइसो ग्रुप के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो ये हो गया Iso Alkane. एकदम ध्यान रखिएगा, बहुत तरह का क्वेश्चन है, बहुत तरह का एग्जाम देना है आपको, काम आता है ये सब चीज़, छोटा छोटा जानकारी, इसलिए ध्यान रखना जरूरी है। अब आते हैं हम लोग Neo Alkane पे। देखिए Neo Alkane क्या है, when two C H three groups are present on second first carbon atom in an unbranched unbranched alkane is called neo alkane. बस आइसो से थोड़ा सा खाली क्या है इसमें दो गो रहेगा अल्काइल ग्रुप। जैसे फॉर एग्जांपल देखिए C H three C C H three C H three और सी एच थ्री। तो ये जो आप देख रहे हैं ये वाला पार्ट, इसकी वजह से, क्योंकि सेकेंड नंबर कार्बन पे क्या है, दो सी एच थ्री ग्रुप है और उसके बाद ब्रांचिंग नहीं होना चाहिए। उसके बाद अगर ब्रांचिंग है तो आप नियो नहीं बोलेंगे, बात आ रही समझ में? अनब्रांच्ड होना चाहिए उसके आगे, सिर्फ ब्रांचिंग के रूप में यही रहेगा तभी आप उसको नियो बोलेंगे, ओके, ये बात ध्यान में रखिए। तो यहाँ पे क्या है कि देखिए कितने नंबर का कार्बन है, एक दो तीन चार पाँच, तो इसको आप बोलेंगे क्या, Neo पेंटेन। आता ही समझ में? उसी तरीके से आप देख लें, अभी मान लीजिए कि ऐसे है C H three C C H three C H three C H C H two and C H three. तो ये देखिए, ये कहने का मतलब हुआ कि यहाँ पे ब्रांचिंग प्रेजेंट है, ये ब्रांचिंग प्रेजेंट है, तो ये नियो नियो ग्रुप है, नियो प्रेजेंट है और उसके बाद अनब्रांच्ड है आपका, अनब्रांच्ड है। इसके लिए आप कहेंगे कि ये क्या है, इसको आप नियो और total number of carbon add कीजिए, one two three four five six seven, seven number carbon के Alkane को क्या बोलते हैं, हेप्टेन। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम लोग, नियो हेप्टेन। तो जैसे ही आपने नियो शब्द लिखा ना, इसका अर्थ हो गया कि आपके सेकंड नंबर कार्बन पे क्या है, दो मिथाइल ग्रुप है, उसके बाद कोई भी ग्रुप प्रेजेंट नहीं है। बात समझ में आई? नियो लिखने का ये मतलब हो गया। आइसो जैसे ही आपने लिखा उसका मतलब ये हो गया कि सेकंड नंबर कार्बन पे एक मिथाइल ग्रुप है, उसके बाद कोई ब्रांचिंग नहीं है, तब ये पॉसिबल है। तो ये क्या है, ये इसकी वजह से देखिए ये कॉमन name of alkane हो गया, एक तरह से कॉमन नेम है ये नॉर्मल, आइसो, नियो, क्योंकि इसके बाद अगर ब्रांचिंग आ जाएगा तो फिर आइसो नियो तो फेल हो जाएगा। इसी वजह से आईयूपैक सिस्टम पढ़ना पड़ता है हम लोगों को। आईयूपैक सिस्टम क्योंकि वो हर एक के लिए वैलिड होता है, नंबर ऑफ ब्रांचिंग हो कुछ भी हो, सबका नाम लिखा जा सकता है। लेकिन आपको सिलसिले बार से ही आगे जाना है, यानी आपको ज़रूरी है कि आप ये भी जानें कि आइसो, नियो और नॉर्मल क्या है, ये आपने जान लिया। और मैं देखो वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाती है लेकिन क्लास है ये, तो क्लास में थोड़ा सा डिस्कशन बहुत ज़रूरी होता है कि ये चीज़ जानिए आप कि आइसो नियो जानना क्यों ज़रूरी है, क्योंकि बहुत पॉपुलर है आइसो ग्रुप। कभी-कभी ऐसा होगा जब आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम में बैठेंगे वहाँ आइसो के नाम से ही होगा, आइसोप्रोपाइल, Iso Alkane, तो उस टाइम आपको आना चाहिए कि C H three group second number carbon पे है और कोई ब्रांच नहीं होगा, तभी आइसो ग्रुप का होता है वैलिडिटी। और जब आप लिखते हैं, जैसे आपको जब आएगा आईयूपैक सिस्टम में भी आइसोप्रोपाइल ग्रुप होता है, आइसो ग्रुप वहाँ भी प्रेजेंट होगा, तो उस टाइम आपके समझने में आपको परेशानी नहीं आएगी। इसके लिए यहाँ पे ये जानना ज़रूरी था। बात समझ में आएगी आपके? तो ये बहुत छोटा सा वीडियो था, बहुत छोटा सा टॉपिक था, बहुत आसान सा टॉपिक था। तो आज, आज का क्लास बहुत ईजी था। तो आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों को भी लाइक शेयर कर दीजिएगा, और चैनल को तो सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है बच्चों। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा विथ बेल आइकन, ताकि जब कभी वीडियो जाए तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे और आप फटाक से देख सकें उसे। मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो के साथ नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye, thank you, take care, have a nice day.